Hello good morning everyone. आपने देखा होगा थंबनेल कि किस तरीके से आपकी स्किन पर वाइट कलर के पैचेस पड़ रहे हैं और ये इन्फेक्शन हो रहा है। इस इन्फेक्शन को pityriasis versicolor बोलते हैं। ये yeast infection है, फंगल इन्फेक्शन है एक तरीके का। स्किन के अंदर ये डीप पिगमेंटेशंस को ब्लो करता है। वाइट कलर के पैचेस आपकी स्किन पर, चमड़ी पर, गाल पर, पीछे बैक पोस्टीरियर पार्ट पर आपके ये चमड़ी पर इस तरीके के वाइट पैचेस हो जाते हैं। इसको हम pityriasis versicolor का इन्फेक्शन बोलते हैं और ये काफ़ी टाइप का होता है। इसके अंदर एक depigmentation हो जाती है, सफ़ेद कलर का आपकी स्किन के कलर से बिल्कुल डिफ्रेंशिएट कलर बिल्कुल अलग सा दिखता है। लेकिन अगर इम्पेटिगो की बात करें, इम्पेटिगो एक अलग डिजीज़ है, लेकिन ये एक yeast infection है। ये yeast infection इसलिए होता है, इसके बहुत सारे इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं। जिस तरीके से आप या तो हाई टेम्परेचर जोन में रहते हैं तब भी एक्सेसिवली स्वेटिंग, आपको पसीना ज़्यादा आ रहा है तब भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा आपको किसी इन्वायरमेंटल फैक्टर्स के थ्रू या किसी केमिकल रीएजेंट्स के थ्रू आने में इस ईस्ट की ग्रोथ हो सकती है। तो ये yeast infection इस वजह से होता है। इस yeast infection के अंदर हम क्या समझते हैं, ये अंदर स्किन के जाता है, सुपरफिशियली इन्फेक्शन है, स्किन के ऊपर रहेगा। ऊपर होने के बाद ये कार्बोक्सिलिक एसिड का पिगमेंट, कार्बोक्सिलिक एसिड को रिलीज करेगा और उसके बाद ये हाइपोपिगमेंटेशन वहाँ पर शुरू कर देगा। ये इन्फेक्शन इसी वजह से होता है कि अगर हमारी एक्सेसिवली हाइजीन नहीं है और ज़्यादातर हम एक दूसरे को प्रूड कर रहे हैं या फिर इसकी वजह से होता है।
pityriasis
versicolor का हमने defination डिस्कस किया है। आ, उसके बाद हमने pityriasis versicolor किस वजह से होता है, फंगल इन्फेक्शन की वजह से होता है, हमने इसको भी डिस्कस किया है। और इसके अलावा हम pityriasis versicolor को किस तरीके से हम इलाबोरेट कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। pityriasis versicolor एक वाइट कलर का पैचेस स्किन के अंदर इन्फेक्शन हो रहा है, इसको हम ख़त्म करने के लिए treatment हम क्या देते हैं। लोग थक गए हैं treatment करते करते, पर treatment नहीं हो पा रहा है, ये धब्बे नहीं जा रहे हैं क्योंकि आप दवा खुजली की खा रहे हैं, साफ़ी पी रहे हैं, नीम का सेवन कर रहा है, डिटॉल का सेवन कर रहा है, बहुत सारी various of varieties you are using, but pityriasis versicolor का इन्फेक्शन ख़त्म नहीं हो रहा है। तो पहले इस इन्फेक्शन को समझ लीजिएगा, उसके बाद उसका treatment कीजिएगा, क्योंकि ये एक डीप ईस्ट सुपरफिशियल इन्फेक्शन है कि ये ऊपर वाली स्किन के अंदर ये बैठता है, सेटल डाउन होता है, उसके बाद में ये इन्फेक्शन ग्रो करता है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, हम इट्राकोनाजोल का कैप्सूल खाएंगे, कीटाकोनाजोल लेंगे, ये सब लेंगे, पर ये सब इसमें काम नहीं करता है। इसके लिए सबसे बेस्ट है आप ग्रिसोफ्लुविन, मैं treatment की बात करूँ तो ग्रिसोफ्लुविन का टैबलेट 250 mg सुबह शाम अगर आप इसको खा रहे हैं तो that mean ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, pityriasis versicolor का इन्फेक्शन खत्म हो जाएगा। इसोमेजोल, क्लोट्रिमेजोल और कीटाकोनाजोल और fluconazole, these fungal tablets can e mostly effective for those treatment. तो आप ये समझ सकते हैं कि pityriasis versicolor के लिए आप और डिफरेंशियल एंटी फंगल क्रीम्स भी यूज़ कर सकते हैं। लुलिकोनाजोल नहीं कर सकते क्योंकि लुलिकोनाजोल एक tinea pedis के इन्फेक्शन के लिए होता है, लेकिन ये pityriasis alba और pityriasis versicolor के लिए इन्फेक्शन के लिए बहुत सारा आप इस माइक्रोबैक्ट्रोसिन और लुलिको माइक्रोबैक्ट्रोसिन्स के अलावा आप क्लोबेन जीएम जैसा क्रीम जैसा आता है, एप्रोप्रियनेट इसके अंदर सब होता है सॉल्ट, और इसके अंदर एंटीबायोटिक और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, तो ये हम यूज़ कर सकते हैं। तो pityriasis versicolor का इन्फेक्शन के बारे में मैंने आपको बताया है। तो एक तो इस इन्फेक्शन से बिल्कुल भी, हाँ ये इन्फेक्शन बिल्कुल भी जानलेवा नहीं है, ये इन्फेक्शन पर्सन टू पर्सन भी स्प्रेड नहीं होता है क्योंकि ये सुपरफिशियली इन्फेक्शन है। एक बिल्कुल सुपरफिशियली अप्रोच तो नहीं है कि ये पर्सन टू पर्सन लगेगा, लेकिन ये अंडर द स्किन होता है पर सुपरफिशियली स्किन में प्रेजेंट होता है। इस चीज़ को हमें समझना चाहिए। दूसरी चीज़, बहुत से लोग कहते हैं कि ये इन्फेक्शन ठीक क्यों नहीं हो रहा है, ये गाल पे भी पैचेस से पड़ गए। ऐसा कुछ भी नहीं है, गाल पे भी पैचेस पड़ जाते हैं। और इसके अलावा हम नेक्स्ट वीडियोस में एम्पेटिगो और अदर डर्मेटोलॉजिकल इश्यूज़ को हम डिस्कस करेंगे। Thank you, I hope you will find your answer.